जी 76 साइकल से हम आज बनाएंगे डबल स्टार्ट थ्रेड और क्योंकि ये मशीनिंग पूरा कूलेंट के साथ में हो रही है तो यहां पर फिनिशिंग हमको मिंटेन करनी होती है इसलिए कटिंग जब भी करेंगे तो कूलेंट के साथ ही करनी है आपको कटिंग तब ही आपको फिनिशिंग मिलेगी वरना आपको फिनिशिंग नहीं मिलेगी फ्रेड आपको डैमेज हो जाएगी इसका जो क्लोज व्यू है मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ जिसमें आपको समझ में आएगा कि जो हमारी फ्रेड्स हैं वो किस तरीके से डबल स्टार्ट हों यहां से स्टार्ट हो रही है ठीक है और 180 डिग्री जब आप रोटेट कर दो के तो आपको दूसरी थ्रेड की स्टार्ट इख जाएगी यहां आप आप क्लोज वी में देख सकते हैं यह त्रेड जो है डबल स्टार्ट थ्रेड है और यही इसकी असली पहचाने की दोनों ही त्रेड जो है अपोजट डारेक्शन में जो है बनती है और चलती एक ही डारेक्शन में अगर आप चड़ाएंगे इसके उपर नट तो एक ही डारेक्शन में चड़ेगा बट बनेगा 180 डिग्री के अप कौन पर ठीक है तो यह चीज़ नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबीक आपके अपने चैनल सिग्मयूत इंजिनियर्स पे मेरा नाम है विपनियादव और आज का वीडियो है इसमें हम आपको एक्स्प्लेइन करेंगे डबल स्टार्ट थ्रेड हम कैसे बना सकते हैं तो यहां पर हमने आपके लिए प्रैक्टिकल किया हुआ है और यह जो क आपके अपके अपर देखिए और एक त्रेड आपका जो है जस्ट अपोजट यहां पर देखिए यह देखिए यह दूसरा जो है यह आ रहा है ठीके तो दो थ्रेड जो है आपकी एक साथ बन रही है और अगर आपको ज्यादा इसको एक और मैथड है इसमें क्या करना है आपको अपने नाखून को जो है से घुमाना है जैसे ही आपका जो है एक राउंड पूरा होगा ठी थ्टिके तो आपका जो नाखून है देखिए यहां से स्टाठ किया यह देखिए सेकिंड थ्रेड में आटोमेटिकली आ गया यानि कि अगर आप इसको आधा टर्रें करेंगे तो आपका जो है एक ठेड़ आपका आगे पास कर जाएगा तो इस तरीके से जो है डबल स्टा जितनी जल्दी हम इसको आगे बढ़ा सकें, झालायी तो हां अगर सिंगल श्धर पर क्या है dabल कर लेगा इसका डबल ज ten का मैं थिको बनाते हैं. अब इसका प्रोग्राम कैसे बनाना है यह बहुत important है इसके लिए हम आपको एक example के थूँ जो कि हमने इस component को बनाया है इसका पूरा आपको समझा दोते है बेसिक अभी यह जो 90 डाया का component है ठीक है 90 डाया के component के ऊपर आपने पहले turning की है आपको 40 डाया का आपको 40 डाया का आपने size turning करके maintain कर लिया है यहां पर हमने एक group बना लिया है ताकि थ्रेड हमारी इसमें फसे ना हूँ ठीक है अब जो थ्रेड लेंथ है यहां पर दोच लिए यह 30 mm की थ्रेड लेंथ है 40 डाया का component है और इसके ऊपर हमने M40 into 1.5 यह 1.5 जो है इसकी pitch है तो 1.5 की pitch के double start thread बनाई है अब double start thread बहुत सारे लोगों ने बनाने की कोशिश की बट जो है गलती कर देते हैं इसकी वेसे thread जो है एक दूसरे के ऊपर चड़ जाती है तो जो गलती नहीं करनी है वो मैं आप मैं थोड़ा सा भी mistake किया तो यह thread जो है damage हो जाएगी और आपको जो लगेगा कि single start thread है ठीक है double start thread सही बनाने का जो तरीका है उसको check करने का तरीका है कि आपकी जो एक thread है वो इधर आएगी दूसरी thread यहाँ पर आएगी ठीक है 180 degree का जो है कॉन बनेगा इसका starting point ठीक है पहल okay thread आपकी तभी मानी जाएगी जब double start thread में एक दूसरे के बीच में 180 degree का एंगल इसमें बनेगा दोनों ही thread जो है opposite side बनेगी तभी हमारी thread सही होगी अब इसको बनाना कैसे है इसके लिए देखो मैं आपको सबसे पहले कुछ calculations बता रहता हूँ जब हम single start thread डालते हैं तो वहाँ पर जो pitch होती है ये pitch जो है ये lead कहलाती है ठीक है तो ये एक thread से दूसरे thread की distance को हम pitch बोलते हैं ठीक है लेकिन जब double start thread होता है तो इसकी जो pitch है वो same रहती है बट एक rotation में जो है ये double travel करेगा तो ये जो है इसका lead जो हो जाएगा ये वाला जो distance है double हो जाएगा और इसको बोलेंगे हम lead ठीक है double start thread में क्या होता है lead equal to feed equal to 2 into PITCH ये formula आपको लगाना पड़ेगा ये ध्यान रखिए ये formula बहुत important है अगर आपने ये formula बिस कर दिया इसको समझने की कोशिश करनी है कि अगर आप double start thread बना रहे हैं तो 2 से multiply करेंगे अगर आप triple start thread बना रहे हैं तो 3 से multiply करेंगे अगर आप 4 start thread बना रहे हैं तो आपको 4 से multiply करना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पर जो है आपको 2 into PITCH ये value आपको जो है देनी है ठीक है तो यहाँ पर lead हो जाएगी आपकी feed के बराबर और feed हो जाएगी आपकी 2 into PITCH equal to हो जाएगी 2 into 1.5 equal to हो जाएगी 3 double start thread के case में जब PITCH आपकी 1.5 होगी तो आपकी जो lead हो जाएगी feed के बराबर और feed हो जाएगी आपकी 3 ठीक है और यह formula आपको याद रख लेना है यह बहुत important formula है इसी के base पर जो है आपकी thread बनेगी ठीक है दूसरी चीज़ माइनर डाया माइनर डाया बहुत important है अब यह माइनर डाया के calculate करने के लिए जो यह formula लगाना पड़ेगा आपको जिरो पाइंट सिक्स वन फोर मैल्टिप्लाई बाई पिच थ्रेट डाप्थ ठीक है Thread Depth का जो formula है वो यह है ठीक है और Thread Depth से जो है हम Thread Depth क्या होती है आपकी यह वरी distance होती है आपको दिखा लगा हूँ यह होती है आपकी Thread Depth Root और Priest इन दोनों के बीच की जो कहराई है इसको बहुते है Thread Height ठीक है और इसको Thread Height और Thread Depth एक ही चीज़ है इसमें confuse मत होना यह Thread Depth भी बोल लेते हैं और Thread Height भी बोलते हैं ठीक है तो यह Thread Height यह हमें निकाल लिए है एक साइड की यह वाली निकाल लेंगे हम एक साइड से और दूसरे साइड से दोनों साइड से मैलिस कर देंगे तो यह हमारा निकल के आएगा यह आपका हो गया मैलिस निकाल लेंगे जब तो यह आपका हो जाएगा और जो बॉटम से निकाल लेंगे जब तो यह आपका हो जाएगा माइनर डाया तो मेजर डाया से माइनर डाया को माइनस कर देंगे तो आपको जो है यह निकल गया जाएगे लेकिन हमको निकालना क्या है माइनर डाया तो माइनर डाया हमें पता ही नहीं है तो माइनर डाया हमको निकालना है तो पहले हम जाएगे थ्रेड डेप्ट निकालेंगा, थ्रेड डेप्ट का फर्मला क्या है, 0.614 into pitch, ये वैल्यू से हमें इसकी थ्रेड डेप्ट मिल जाएगा, 0.614 multiply by 1.5, ये हो जाएगा आपका 0.921, ठीक है, ये वैल्यू निकल के आ जाएगा, ये क्या है, एक साइट के निकल के आ गई, ठीक मैजर डाया एक पर जाएगा, मेजर डाया, माइनस, 2 into, ठेड डेप्ट, ठीक है, ठेड डेप्ट के दोगनी से जेखे डाया को मैज़क्स कर देंगे, तो यहां में निकल के आएगा आपका 40, ठीको मैजर डाया, 40 की दिया हुए, माइनस, तू और ठेट की वेल्यू आपने यहां पर निगाल लिए है ठीक है 0.921 यह आपकी वेल्यू अभी अब इसको मॉल्टिप्लाई करें तो हो जाएगा आपका 40 माइनस 1.842 टीक है यह वेल्यू आपकी निगल क्या लगी है अब इसको माइनस करें के इसमें तो निगल क्या है आपकी वेल्यू इसमें से इसको माइनस करें के तो निगल क्या है वेल्यू आपकी 38.152 ठीक है तो यह हो जाएगा आपका माइनर डाया माइनर डाया आपने निकाल दिया थ्रेट डेट आपने निकाल दिया यह दोनों पॉइंट जो है आपको जब प्रोग्राम बनाएंगे उसमें आपको जहें यह दोनों वेल्यू एड़ करने पड़ेंगी तो यहाँ पर आप देख वीजिए माइनर डाय पल दो हुजाएगा 38.158 और थ्रेट डप्रोग्राम दिया आपके है खेंगि जिलो पॉंट 920-1 अब इसको मैलईष करेंके तो यह हो जाए कि वरी ऑप की 921 मेल def le s 2 अब आपके वेले एक तो फीट इसी बपद भी मा आटा की वेलुँ पता चल भी आपrat मगिए अब यहां को चाल ना है तो चलिए आप जो है हम प्रोग्राम बनाएंगे ठीक है अब प्रोग्राम बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा अब से पहले लेको O001 N1 G28 U0.0 W0.0 T0101 G0 G97 S1200 उसके बाद लेंगे हम आपके M03 यहां पर हमने तूल को स्टार्ट कर जाएंगे हम सबसे पहले रैपिड में टूल को लाएंगे और इसके पास खड़ा करेंगे और इससे बहुत पीस के सर्फेस सब थोड़ा सा उपर रखना है ताकि जो है यह जो है अब हम क्या करेंगे लेके आएंगे G76 साइकल के पास अब यहां तक जो है हमारा टूल आचुका सेफ हवा में है अब हमको जो है G76 साइकल लगागी है G76 साइकल कैसे लगेगी G76 P04 0060 Q150 R150 सारी यहां के क्यों हम जाए है 100 ले लेता है और और जी 76 X 38.158 उसके बाद Z की वैल्यू माइनस 31 और फिर डालेंगे हम P की वैल्यू 0921 Q की वैल्यू डालेंगे हम 100 और फिर डालेंगे हम 3.0 ठीक है यह होगी आपके फर्स्ट लाइन उसके पाद हम सेकेंड लाइन लेंगे G 00 X 42 Z 2.5 उसके बाद लेंगे G 76 P 04 W 0 6 0 Q 100 R 150 G 76 G 76 X 38.158 Z – 31 P 0921 Q 100 और फिर 3.0 ठीक है उसके बाद जोगे हम फिर से पोजिशन करेंगे G 00 X 50 Z 10.0 और M 09 उसके बाद हम डालेंगे इसके बाद प्रोग्राम हम यहां लें जाते हैं यहां पर समझना है आपको P G 76 का जो syntax है उसमें P के साथ में जो यह value दी होती है यह होता है number of spring passes spring passes का मतलब यह हो जाए कि जो finish cut में उन्हे value छोड़ी हुई है उसको जहें चार बार में यह cut करेगा तो यहां पर आप 3 भी दे सकते हो 2 भी दे सकते हो हमने 4 दिया है चार इसलिए दिया है क्योंकि हमने जो finish cut के लिए value छोड़ी हुई है वो 150 micron है 60 degree का angle बनाती है thread इसलिए हमने यह आपका 60 लिखा हुआ है बनेगा हर एक normal cut में कहा है roughing cut जो बोलता है roughing cut भी आप बोल सकते हो roughing cut जोने आपका 100 micron दोचलेगा इसको आप normal cut भी बोल सकते हो roughing cut भी बोल सकते हो cube की value जोगती है वो आपने 100 micron के रिसाब से decide कर लिए है अब R की value है यह हो गया आपका finish cut के लिए जो आपने value छोड़ कर रखी finish cut में इतना amount छोड़ देना इसके लिए spring passes कौन से चाहिए इसके लिए spring passes चाहिए यह वाले यह वाली value है इस value को divide करके cut करेगी कैसे करेगी देखो 150 divided by 4 तो यह हो जाएगा census point 1 150 को 4 से divide करोके तो census point 5 आएगा और यह एक बार में free pass में इतना material cut करेगा census point 5 micron जो है clear होगे यहां तक Q की value कोता चल गई R की value कोता चल गई अब हम चलते है next line में यह line बहुत important है इस line में देखो x की value दे रखी है 38.158 यह क्या है यह हो जाता है हमारा minor dia यह हमने calculate किया था तो कैसे calculate किया था आपको पता है x की value होती है z की value होती है thread length यह वाली जो length है आपने देखी होगी यहां पे 30 mm की है हमने 1 mm जो है टूल को बाहर निकाला है तो minus 31 किया हुए यह है आपका thread depth or thread height अब thread height को हम microns में देते हैं तो यह देखी है thread depth हमने निकाली हुई है 921 mm 0.921 mm 921 micron ठीक है तो यह हमने यहां पर लिख दिया 921 micron यह micron में ही value आपको डालनी है point में नहीं डालनी है क्यूंकि value यहां पर दी हुई है micron में तो यह क्या है आपका यह है हमारा first cut यानि कि first cut में हम कितना material निकालेंगे 100 micron जो है हम first cut में निकालेंगे first cut आप यहां यहां पर 1.500 भी दे सकते हैं जारता जो लोग है पहला cut जो है बड़ा लगाता है तो आप यहां पर 1.500 भी दे सकते हो तो यह value आप यहां पर डाल दोगे उसके बाद आप जाए टून को position कराओगे यह position आपको करा देनी है X42 Z 2.5 भाचा भाहर लेनी चीए उसके बाद आपको क्या करना है यह दिए G76 second pass लगाना है G76 P04 0060 same है कालिवादी की तरह Q100 R150 R150 आपको जाने लबाना है same है आपके value finish pass के लिए X की value भी same रहेगी Z की value भी minus 31 सेम रहेगी यह value same रहेगी और यहां पर यहां पर यहां लगना कि जो feed की value है 3 ही होनी चाहिए दोनों में 3 रखना है आपको उसके बाद क्या करना position कराके नहीं है पीछे लगना है टोल को X50, Z10 पर उसके बाद M5C spindle को आपको दिराम दे देना है G28 से आप reference कर दीजिए और M30 से आप अपने program को add कर दीजिए अगर आप save program save up machine पर चलाएंगे आपका 100% सही program बनेगा गलती नहीं करेंगे जो चीज मैंने यहां पर लिखी हुई है मैं आपको guarantee दे सकता हूँ कि यह program आपका रहन करेगा क्यूंकि हमने यह component बनाया है से practical करके तो आप यह बिलकुल program आप machine में डालिए यही size maintain करिए आपको double star threat का program आपका बन जाएगा कोई में doubt आता है आपको वो comment करिए बताइए कि आपने प्रोग्राम बनाया तो कैसा बना ठीक है तो I hope यह video आपको पसंद आएगा वीडियो पे like करिए चैनल को subscribe करिए next video में हमने triple star thread और four star thread का भी प्रोग्राम आपको बताएगे practical के साथ ठीक है वीडियल में जो component बना के हम दिखाएंगे वो आपका बिल्कुल सही होगा तो I hope यह video आपके लिए handful दाएगा अभी के लिए बस इतना ही वीडियो में thanks for watching video किन दूएंगे एपके लिए फर शावियो में दुएंगे बस बसा बाएगे वान की किक वे वियृएंगे मातनी किने वे वेधने अव blocking वे वीज़ 5 च्र दोएंगे ग्र मैं च्रॉएंगे मुए्सरी चार सुप तर्फेतर बेन्ट और नेज़ व्याई यू तर्फेल्स विलन ओू ही अडिंग अज्सेट कर दो मुए्सा कर दो झान गांस से इंग फो गिस दूबू को तूद्स अपर अब धिस कर गांस से दो So I breathe in Then I breathe out Breathe in Stop and close my eyes And slowly breathe out So tired of the fighting The whispers and backbiting I'm invisible With no one around me Can't move the constellation Control this situation I'm invisible And learning to let it go Let it go, let it go, let it go So sick but cooling down I drank the water but I didn't drown I swim far, so far away I dove so deep that I lost my way So I breathe in Then I breathe out Breathe in Stop and close my eyes And slowly breathe out Breathe in Then I breathe out Breathe in Stop and close my eyes And slowly breathe out In the wild So sick of broken wings I think I'm sad 刘 के दो पना बैंने कि … और सकंए मुटर कर दो और सक्थेमें दोर से स्ब्रीए खिर ही किक उटे जो सिने स today मुआ अब और है सुखंग टूब जूब एफ नहाँ टूब जूब और सुखंग ऴेल्ग इंड़ स्टफंग और लिए टाद़ लाँ